हे व्यूअर्स, तो आज हम स्टार्ट करने वाले हैं अपना डे 11 की lecture A to Z word series as you know. तो आज हम करने वाले हैं लेटर के के पाँच वर्ड्स, और जिसमें हम जितने भी सिनोनिम्स होंगे उनको करेंगे। आ, एक चीज़ मैं तुम लोगों को दोबारा बोलना चाहूँगा, देखो थोड़ा सा वीडियो लेट हो जाती है एक दो दिन, एज यू नो कि मेरे को भी मैनेज करना पड़ता है भाई। अब मेरी भी S S B, C D S and all those things as you know, तो कई सारी चीज़ें हैं जो मुझे देखनी पड़ती हैं, मैनेज करनी पड़ती हैं। स्लाइड्स वगैरह बनाने में टाइम लगता है, ठीक है, यहाँ पे ये सब लिखने में, फिर एडिट करने में तो बहुत सारा टाइम जाता है। It is not easy to manage all those things by a single person, ठीक है। तो इसलिए थोड़ा सा टाइम एक दो दिन वीडियो लेट हो जाती है, बट बिलीव मी एफर्ट्स बहुत लगा रहा हूँ, जितने मेरे से लग सकते हैं भाई मैं लगा रहा हूँ, ठीक है। मैं अपनी तरफ से कोई भी ढील नहीं छोड़ रहा हूँ, तो चलो कोई बात नहीं। और देखो अगेन मैं आप लोगों को एक चीज़ बोलना चाहूँगा, जितनी आपने जो पिछले टेन लेक्चर्स कर लिए हैं, प्लीज़ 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 उनको रिवाइज़ कर लो, ठीक है। I know कि आप में से कुछ लोग ही फॉलो करते हो सीरीज़ को, और ये मैटर नहीं करता कि कितने लोग करते हैं कितने लोग नहीं करते, बट हाँ बस मुझे इतना पता है कि जब आप ट्वेंटी सिक्स लेक्चर्स कर लोगे उसके बाद आप, आप में से जो भी लोग पूरी सीरीज़ को फॉलो कर रहे हैं वो खुद बोलोगे कि इतना ज़्यादा कॉन्फिडेंस आ चुका है, इतना सब कुछ हमें सीखने को मिला। तो ये सीरीज़ जो है वो फालतू की नहीं होने वाली है, आप लोगों को रियलाइज़ होगा, ठीक है। अभी नहीं ट्वेंटी सिक्स लेक्चर्स, अभी भी दस वीडियोस से रियलाइज़ होने लगा होगा कि क्या ही क्वालिटी कंटेंट है भाई, कंटेंट इज़ अनबीटेबल, कोई नहीं कराएगा ये, बिलीव मी। पता है वहाँ पे टीचर्स क्या करते हैं, उनको जो भी उनके दिमाग में आया वो उन्होंने बोल दिया। So it's not like that, जो चीज़ें पेपर में आती हैं उन चीज़ों को लिखना पड़ेगा, उन, उन वर्ड्स को देखना पड़ेगा, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज के के वर्ड्स। अगेन मैं दोबारा बोलूँगा, सबसे पहले वीडियो को देखना है अच्छे से, क्योंकि आपको क्लास की क्लास में याद कराने का सोचता हूँ मैं, तभी तो चीज़ों को बार बार रिपीट करता हूँ, जिससे कि आप लोगों को क्लास की क्लास में ही याद हो जाए। उसके बाद उनके नोट्स ज़रूर बना लेना, ठीक है। जो भी मैं लिखा रहा हूँ उनको अपनी कॉपी पे लिखो, वोकैब बुक बाई गर्वित या वोकैब बुक लिख लो, उसके बाद फिर उनको रिवाइज़ करना, ठीक है। चलो तो एंड दोबारा बोलूँगा, revise all words before seeing the second video. दूसरी वीडियो देखने से पहले जो उसकी पहली वीडियो उसको रिवाइज ज़रूर कर लेना, ठीक है। तो चलो फिर स्टार्ट करते हैं अपने फर्स्ट लेटर से। तो पहला लेटर है, सॉरी, पहला लेटर है इधर नेव। देखो इस नेव से पहले मैं तुम्हें एक और वर्ड देखता हूँ, एक और word N A I V E. आपको ये तो पता ही होगा नेव, ये होता है भोला भाला इंसान, जैसे कि मैं हूँ, मैं बहुत ही नेव इंसान हूँ, गुलीबल, बहुत ही भोला भाला जिसको कुछ नहीं आता। लाइक समझ लो किस सेंस में भोला भाला, जो आसानी से जिसको चीट किया जा सकता है, ठीक है, जो बंदा बहुत जल्दी ट्रस्ट कर लेता है उसको बोलते हैं गुलीबल। एक ऐसा बंदा जिसको लोग बहुत अच्छे से मना सकते हैं, मतलब एक ऐसा बंदा जो दूसरों की बातों में फंस जाता है उसको बोलते हैं नेव, कि हाँ भाई थोड़ा सा प्यार दिखाया और हम पिघल गए कि यार ये सामने वाला इंसान कितना अच्छा है, तो उसको बोलते हैं नेव। लेकिन इसका जस्ट अपोजिट होता है, इसका जस्ट अपोजिट होता है नेव, ये जस्ट अपोजिट है, ठीक है। तो नेव का मतलब क्या होता है? नेव का मतलब होता है एक डिसऑनेस्ट इंसान। क्या? डिसऑनेस्ट इंसान, डिसऑनेस्ट, और जो तुम्हारे लिए ठीक नहीं है, जो तुम्हारे लिए ठीक नहीं है उसको बोलते हैं नेव, ठीक है। देखो ये देखो, ये होती कुछ है और ये दिखाती कुछ है। अब तुम बोलने लग जाओगे यार क्या तुम भैया लड़कियों के पीछे पड़ जाते हो यार, तब भी देखो जब भी देखो सिर्फ लड़कियों को वो करते हो, कभी लड़के भी बोल लिया करो। देखो यार ये आदत है भाई, सबकी बात नहीं कर रहा but most of the cases कुछ को बुरी लग जाती है, बट हाँ है ये आदत है। देखो तो इस, इस चीज़ को क्या बोलते हैं, जिस चीज़ तुम्हारे लिए ठीक नहीं है और ये किसी के लिए ठीक नहीं हो सकती। देखो ये जो डुअल पर्सनैलिटी वाले लोग होते हैं ना, जो दिखाते कुछ हैं होते कुछ हैं, वो किसी के लिए ठीक नहीं हो सकते। वो होते हैं डिसऑनेस्ट लोग, नेव लोग। जैसे नाइफ होता है ना, चाकू, चाकू जैसे, ऐसे ही knave, K N A V E, जैसे नाइफ होता है, ऐसे लोग होते हैं नेव, ठीक है। तो चलो नेव के वो देख लेते हैं जो सिनोनिम्स बनते हैं पेपर में। सबसे पहला ध्यान रखना रोग यू आता है, आपने सुना होगा रास्कल, रास्कल है बिल्कुल गुंडा टाइप है, बिल्कुल हम्म, समझ लो बिल्कुल ऐसा बंदा, बिल्कुल गुंडा टाइप, जो बिल्कुल चीटर है, बिल्कुल बेकार है, कोई सेंस नहीं है, बेतुका है, तो उसको बोलते हैं स्काउंड्रल। देखो रैपस्केलियन, ध्यान रखना बहुत इंपॉर्टेंट बंदा, वर्ड है रैपस्केलियन। बिलन, बिलन क्या होता है? बिलन यही तो होता है, रास्कल लोग ही तो बिलन बोले जाते हैं, रैपसेलियन। उसके अलावा ध्यान रखना स्विंडलर, स्कैलिग, ये सारे वर्ड्स बहुत इंपॉर्टेंट है मेरे भाई, इसलिए करा रहा हूँ। पेपर में आ गया ना ये स्विंडलर, स्विंडलर आ गया, फिर देखते फिरोगे स्विंडलर क्या होता है। तो इसलिए बोल रहा हूँ जितनी भी वर्ड्स हैं नीव से रिलेटेड, अगर पेपर में नीव आया तो ऑप्शन से ही बनेंगे, rogue, rascal, scoundrel, rapscallion, swindler, scallywag, ठीक है। उसके अलावा एक दो वर्ड और हैं, और लिख लो उन्हें।
यहाँ पे लिख लेते हैं। Wretch W R E T C H wretch wretch होती है ऐंठन। तो एक इंसान जो थोड़ा ऐंठ में रहता है। इसके अलावा ध्यान रखना reprobate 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 scapegrace बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है स्केप ग्रेस स्केप ग्रेस जो तुम्हारे लिए सही नहीं है ना, जो लड़की, उसको बोल दो स्केप ग्रेस वो स्केप ग्रेस है तुम्हारे लिए। रॉन्ग है रॉन्ग इसके अलावा एक इम्पोर्टेंट वर्ड है बहुत, वो चालाक है। तो चालाक का मतलब क्या है? चारलेटन है। सी एच ए आर दोबारा लिख देता हूँ। सी एच ए आर चेयरलेटन ध्यान रखना चेयरलेटन है। तो चेयरलेटन मतलब चालाक है, चीटर है, स्विंडलर है। स्विंडलर, ऊपर करा के आऊँ ना स्विंडलर, फ्रॉड करने वाली है सारे वर्ड्स। स्कम्ब करने वाली है, देखो स्कैम्प, अब तुम यहाँ से चाहे स्कैम्प समझ लो या पेपर में आ जाए ना scum bag, S C U M, तो सेम ही मीनिंग होता है, ठीक है। स्कैम्प या स्कम बग का, स्कम बैग का सेम मीनिंग होता है, ठीक है। जो लड़की तुम्हारे लिए क्या है, मतलब क्या बोल सकते हैं यार, लड़की क्या, जो भी इंसान है, जो भी इंसान तुम्हारे लिए नेव है, क्योंकि लड़कियों के लिए तो ज़्यादातर वही होती हैं, इसलिए मैं बोल रहा हूँ, <laughs> ठीक है यार, क्या बोलूँ मैं, लाइक देखो होता है ना कभी-कभी कि एक समय ऐसा लगने लगता है कि यार कुछ नहीं, बहुत बेकार है भाई ये, ये सब, अपने एम पे फोकस रखो। तो यहाँ पे एक दो वर्ड और लिख लो। Dastard, D A S T A R D, dastard, dastard bastard समझ लो कि वो इंसान कौन है, बास्टर्ड है, ठीक है। मिसक्रिएंट है, एम आई एस क्रिएंट, मिसक्रिएंट है। मिस का मतलब ही नेगेटिव होता है, तभी तो बोलते हैं मिस, हे मिस, लड़कियों को हे मिस बोलते हैं, क्यों खुद नेगेटिव होती हैं <laughs> तभी तो मिस बोलते हैं उन्हें। उसके अलावा ध्यान रखना बैगाबॉन्ड, ठीक है, vagabond, B A G A B O N D, vagabond, vagabond भी यही होता है। तो ये सारे वर्ड्स हो गए नेव के। तो ध्यान रखना नेव का मतलब होता है जो इंसान डिसऑनेस्ट होता है, rogue, rascal, rapscallion, swindler, scumbag, ठीक है, ये सारे वर्ड्स। उसके आगे बात करते हैं काइनेटिक, आपने सुनी होगी काइनेटिक एनर्जी। अब काइनेटिक का मतलब ही एनर्जी होता है, सोचो काइनेटिक का मतलब ही जो चीज़ एक्टिव है, एनर्जेटिक है। देखो एनर्जेटिक, तभी तो काइनेटिक एनर्जी। तो काइनेटिक का जो एक्चुअल मीनिंग होता है वो ये होता है कि अचानक, मतलब एक तरीके से एनर्जेटिक वाली चीज़, बिल्कुल एनिमेटेड चीज़। एनिमेटेड नहीं लिख रहा है इसमें, लिख लो तो एनिमेटेड चीज़। एनिमेटेड का मतलब भी यही होता है एनर्जेटिक, बिल्कुल जिसके अंदर एनर्जी होती है। अब एक चीज़ बताओ, ये जो बंदे रनिंग करते हैं, ये देखो सुबह होते ही निकल गए रनिंग पे, भाई इनकी क्या ही एनर्जी, एनर्जी होती है, देख रहे हो, बहुत ही एनर्जेटिक लाइवली बंदे होते हैं ये, पैपी पैपी बंदे होते हैं ये लोग, पैपी, ये देखो पैपी, पापी नहीं पैपी बंदे, लाइवली बंदे, लाइवली बंदे, डायनेमिक बोलते हैं ना, मैं ऐसे में बोलता हूँ सर मैं बहुत डायनेमिक हूँ, मतलब मैं बहुत एनर्जेटिक हूँ, एक्टिव बंदा हूँ, एक्टिव हूँ, देखो डायनामिक, एक्टिव, लाइवली हूँ। बिगोरस, बिगोरस होता है जो थोड़ा अपने आप को उग्र करके दिखाता है, उग्र का मतलब होता है आर्डेंट, फर्वस, ये सारे वर्ड्स मैं करा चुका हूँ। तो विगोरस का एक तरीके से मतलब समझ लो एनर्जी, जिसके अंदर एनर्जी है। ब्रिस्क, ब्रिस्क होता है ना अचानक से एनर्जेटिक। स्प्राइट, जैसे आपने सुना होगा Sprite, S P R I T E, जो स्प्राइट कोल्ड ड्रिंक होती है, बट यहाँ पे क्या है स्प्राइट, तो यहाँ पे स्प्राइट जो है, यहाँ पे इसका मतलब है एनर्जेटिक, ठीक है। तो शायद आपको ऐसे याद हो गए होंगे। बाकी यहाँ पे एक दो वर्ड और लिख लो जो बनते हैं, एनर्जेटिक, एनिमेटेड, लाइवली, एक्टिव, वो सब करा दिए, ब्रिस्क भी हो गया। यहाँ पे लिखना बाउंसिंग, जो बंदा बाउंस करता है वो एनर्जेटिक ही तो होगा, जो एनर्जेटिक बंदा है वो बाउंस जल्दी कर सकता है, या फिर प्लेफुल है, जो बंदा खेल सकता है, प्लेफुल है, तो उसको ये चीज़ बोल सकते हैं। अच्छा, एक्टिव बंदा है, ब्रिस्क बंदा है, डायनेमिक हम बोलते हैं उसको, ठीक है। या फिर बोल सकते हैं कि भाई बंदा पावरफुल है, स्पिरिटेड है, स्प्रिंट लेता है तो स्पिरिटेड देख लो, आपने सुना होगा ना 400 मीटर स्प्रिंट, तो वो होती है स्प्रिंट, लेकिन यह है स्पिरिटेड, तो स्पिरिटेड भी यही होता है, ठीक है। तो ये सारे वर्ड हो गए। इसके अलावा एक और लिख लेना, वाइवेशियस, जिपी पिपी, आपने सुना ना ऊपर पैपी कराया था मैंने, तो पैपी की तरह ही एक और वर्ड होता है zippy, Z I double P Y, zippy.
तो जिपी, पैपी, लाइवली, ये सारे वर्ड्स हो गए। इन सब का मतलब होता है एनर्जेटिक, जो चीज़ काइनेटिक है, डायनेमिक है। तो आज से अब तुम अपने आप को क्या बोलोगे कि मैं डायनेमिक हूँ, मैं स्प्राइट हूँ। स्प्राइट वो वाली स्प्राइट नहीं, ये वाली Sprite, S P R I G H T L Y वाली। मैं एनिमेटेड हूँ, पैपी हूँ मैं, पैपी। तुम्हारी मम्मी पापा कभी कभी गुस्से में बोलते होंगे पापी है तू, लाइक अगर सिस्टर तो पक्का बोलती होगी कितना हरामी, कितना बदतमीज है तू, पापी है बिल्कुल पापी। उसको बोलो मैं पापी नहीं हूँ सिस्टर, मैं पैपी हूँ। अब वो सोचे कि पैपी क्या है, उसको समझाओ। पैपी का मतलब होता है, सुन सुन, पैपी का मतलब होता है जिप्पी। वो बोलेगी जिप्पी क्या होती है, जिप्पी बोलना, जिप्पी होती है एनर्जी। तो पैपी, जिप्पी, ये सारे वर्ड्स का मतलब क्या होता है, एनर्जेटिक, ठीक है। आगे आते हैं, देखो इसके कई सारे वर्ड्स हैं, ठीक है। तो यहाँ पे थोड़े से वर्ड्स हाई हो सकते हैं काइंड के, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि अगर मैं कोई भी चीज़ तुमको करा रहा हूँ ना तो उससे बाहर कोई चीज़ चली जाए। आप जिस भी वर्ड को कर रहे हो तो पूरा उसके जितना अंदर डोमेन में है सब ले लो। अभी हम यहाँ पे बात करने वाले हैं काइंड। आपको नहीं लगता आप बहुत काइंड हैं? देखो यार, बॉयज़ बहुत काइंड होते हैं, बॉयज़ आर रियली काइंड, बहुत काइंड होते हैं। काइंड से मतलब होता है उनका नेचर, उनकी वो जो होती है ना मैनर, उनका बहुत ही अंदर से एक तरीके से मान लो रेस्पेक्ट देने वाले, मतलब प्यार तो ऐसे लुटाते हैं भाई, बॉयज़ आर काइंड, मतलब इतना, मतलब क्या ही बताऊँ, ऐसे प्यार लुटाते हैं। ये इनका इतना बड़ा दिल है बॉयज़ का। अब तुम बोलोगे भैया हमारे सीक्रेट्स रिवील कर रहे हो आप लोग, आप मेरे सीक्रेट, आप बॉयज़ के सीक्रेट्स रिवील कर रहे हो। देखो यार, ये जो लड़कों का दिल है ये इतना बड़ा है, ठीक है। तो ये लड़के क्या होते हैं, ये काइंड होते हैं। काइंड होते हैं, इसका मतलब, काइंड का मतलब बहुत ही ज़्यादा फ्रेंडली होते हैं। अब ये फ्रेंडली होते हैं तो जैसे एक आई तो सबसे पहले तो इनको यहाँ रखते हैं, लेकिन फिर यहाँ से उठा के हल्का सा इधर शिफ्ट कर देते हैं। अब तुम बोलोगे भैया यहाँ पे शिफ्ट क्यों किया? अरे भाई एक और आनी है ना, <laughs> एक और आनी है ना, तो वो यहाँ से फिर इधर शिफ्ट होगी, फिर एक और आएगी वो यहाँ से यहाँ शिफ्ट होगी। तो बंदे क्या होते हैं, लड़के जो होते हैं वो काइंड होते हैं बहुत ही, मतलब उनसे बस दो दो हंस के कोई बात क्या कर ले, दो बात हंस के वो सबको अपने दिल में ले लेते हैं। तो जो फ्रेंडली होते हैं, जनरस होते हैं, जिनका नेचर बहुत, क्या मान सकते हो, बहुत ही कंसीडरेबल वाला होता है, कंसीडरेट नेचर हुए होते हैं, ठीक है, काइंड। अच्छा, तो यहाँ पे देखो एक काइंड होता है कि कितने काइंड, जैसे बोलते हैं ना फाइव काइंड्स, Five kinds, there are, there are five kind of these things, या देयर आर फोर टाइप्स। तो काइंड का मतलब होता है वेराइटी, टाइप, शॉर्ट। तो एक तो हो गया काइंड का मतलब ये, और एक काइंड का मतलब जो बहुत लविंग नेचर वाले है ना, यार ये बंदा बहुत काइंड हार्टेड है। अब काइंड के और लिख लो भाई, पेपर में आ सकते हैं। देखो tender, T E N D E R, tender. यहाँ पे देख लो एक बार पिक्चर, ये देखो क्या आ रहा है ये सोच के तुम्हारे माइंड में। अपनी साइकोलॉजी ख़राब मत करो। ये इसका भैया है और ये इसकी सिस्टर है। वो देखो आइसक्रीम लेके आया, अपनी सिस्टर को खिला रहा है। वैसे ये पता नहीं ये हो कैसे रहा है इधर, मैं तो कुछ भी ना <laughs> नहीं देखा कभी यार, मतलब लड़के भाई नहीं यार सिस्टर को नहीं देते, मतलब ऐसा कुछ खाने की चीज़ लाएगी तो सिस्टर दे देगी, भाई को दे देगी सिस्टर, बट ब्रदर नहीं देगा भाई, आइसक्रीम कैसे देगा। बट यहाँ पे मैंने ले लिया ऐसे ही पिक्चर कि चलो यहाँ पे काइंड का मीनिंग आप समझ पाओ। तो ये लड़का क्या है, काइंड है, लेकिन ये सोच रहा है कि यार कहीं ज़्यादा ना खा जाए। देख इसने पूरा ही मुंह खोल रखा है, इतना खाना बस, ठीक है। तो देखो यहाँ पे टेंडर कर लिया हमने। उसके अलावा ध्यान रखना अफेक्शनेट, अफेक्शनेट, अफेक्शनेट। तो अफेक्शनेट का मतलब भी होता है काइंड, जो चीज़ बहुत ज़्यादा फ्रेंडली, जनरस होती है, वार्म, जेंटल, मेलो। यार कितने कराऊँ, बहुत सारे वर्ड हैं इसके तो यार। कंसीडरेट, कंसीडरेट, काइंड, ठीक है। और चलो कुछ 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 करा देता हूँ जो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, ठीक है, जो बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। लिखो अफेक्शनेट हो गया, तो काइंड में लिखना जो बंदा चैरिटेबल है, चैरिटी वाला, चैरिटेबल। कुछ ही वर्ड कराऊंगा इसके तो यार, मतलब मैं क्या ही बोलूँ, पच्चीस तीस वर्ड हो सकते हैं, but I will write only five to ten, ठीक है। पाँच दस लिखेंगे जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चैरिटेबल है या फिर कंपेंसनेट है, कंपेंसनेट ध्यान रखना, पेपर में आ गया ना कंपेंसनेट तो बस यही सोचते फिरते रह जाओगे कि कंपेंसनेट का मतलब क्या होता है। सुना सुना सा तो है, अरे मेरे भाई सुना है तो उसके रिवाइज करना। कंपेंसनेट मतलब काइंडनेस, जो बंदा कंसीडरेट है, कंसीडरेट ऊपर लिखा चुका मैं, जो बंदा कॉर्डियल है, कॉर्डियल मतलब फ्रेंडली होता है, वही तो काइंड होता है। कोर्टियस है, C O R C O U R T, ध्यान रखना, C O U R T E O U S, courteous है, कोर्टियस। जेंटल है, जेंटलमैन है, है ना, जेंटलमैन, जेंटल है। इसके अलावा ध्यान रखना काइंड हार्टेड है, ह्यूमन है, सिंपैथेटिक है, जिसके अंदर सिंपैथी है, सिंपैथेटिक, सिंपैथेटिक है।
ठीक है। उसके अलावा ध्यान रखना क्लीमेंट है, कॉन्जेनियल है, यार कई सारे वर्ड हो गए। चलो दो वर्ड और लिख लो, ठीक है। एक तो कॉन्जेनियल, कॉन्जेनियल पेपर में आया हुआ है ये कॉन्जेनियल, PYQ है मेरे भाई, इट्स अ PYQ, देख लेना ये पेपर में ना मिले तो बता देना मुझे, NDA के पेपर का है ये कॉन्जेनियल। उसके अलावा ध्यान रखना clement, C L E M E N T, clement. तो ये सारे वर्ड्स, ठीक है, इतने याद रखना, इन्हीं में से आएगा काइंड का बेनेवोलेंट, जो चीज़ काइंड होती है, ठीक है, ग्रेसियस होती है, ऊपर देखो ग्रेसियस लिखा हुआ है, तो मैंने ये करा दिया टेंडर, कॉन्सिडरेट, अफेक्शनेट, ये सारे वर्ड्स हो गए, ठीक है। अब आगे आते हैं, आगे है तुम्हारा किल, मतलब मार देना, ठीक है, मार देना। अब मैं यहाँ पे तुम लोगों को कुछ दिखाने वाला हूँ, देखो यार, सबसे पहली चीज़ तो इनकी लुकिंग ही किलर है, इनको देख के ना मतलब क्या ही बताऊँ। देखो हैविंग गन्स, बूट्स, और ये बिल्कुल भाई देखो यार, इसको बोलते हैं टॉर, इसको बोलते हैं मतलब ये है असली सिस्टम। ये जो ऊपर लगा रखा है ना लोगों ने, सिस्टम है सिस्टम है, अरे भाई कम टू इंडियन आर्मी, ये है असली सिस्टम, इंडियन आर्मी का टोर है ये। जो फालतू के ये जो स्टेटस लगाए फिरते हैं ना, सिस्टम है फलाना है, देखा होगा तुमने इंस्टाग्राम का, कुछ सिस्टम नहीं है भाई, this is system, this is. जब ये घुसते हैं ना कहीं तो बस <laughs> मौत भी डरती है इन लोगों से, जंगल के भूत ये लोग, देखी होगी ना आपने रील्स में भी देखते हैं जंगल के भूत। तो किल का मतलब क्या होता है? किल का मतलब जब किसी का, जब हम किसी को मार देते हैं, किल कर देते हैं, तो देखो किसी को मार देना, स्ले, मर्डर, डेस्ट्रॉय, पूरा तबाह कर देना, ऑब्लिटरेट, ध्यान रखना बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है मेरे भाई, ऑब्लिटरेट, ऑब्लिटरेट पूरा जड़ से उखाड़ देना, मार देना, बिल्कुल तहस नहस कर देना, वाइप आउट, पूरा आउट कर दिया, आउट। एनीहिलेट, क्या ही वर्ड्स हैं ये सारे, मैं तुमको करा चुका हूँ, you know, जिसने पहले वीडियोस कर रखी है ना उसको समझ में आ रहा होगा कि हाँ एनीहिलेट भी कराया है, ऑब्लिटरेट भी कराया है, असैसिनेट भी कराया है, ठीक है, उसको लिक्विडेट कर देना, उनको लिक्विड कर देना, समझ लो जैसे कि जब तुम मार दो किसी को तो उसका खून बहता है, खून कैसा होता है, लिक्विड, तो लिक्विडेट कर दिया, लिक्विडेट कर दिया, असैसिनेट कर दिया, एग्जीक्यूट कर दिया, एग्जीक्यूट, एग्जीक्यूट।
एग्जीक्यूट कर दिया, ठीक है। आपने सुना होगा मैसेकर, मैसेकर सुना होगा। तो मैसेकर क्या होता है? किलिंग ही तो होती है, किल मार देना, मैसेकर। स्लॉटर, स्लॉटर आपने सुना होगा स्लॉटर ऑफ काउस, काउस का स्लॉटर होता है, तो उस चीज़ को जो रोकते हैं, तो स्लॉटर मतलब कटाई, कटाई, मार देना, एनिहिलेट कर देना, ठीक है। डिस्पैच मैं ऊपर करा चुका हूँ, डिस्पैच ऊपर है, देखो डिस्पैच, ये सारे वर्ड्स हो गए। इसके अलावा मैं तुम्हें एक और वर्ड करा के आऊँगा, इरेडिकेट। इरेडिकेट होता है जड़ से उखाड़ना, बोलते हैं ना इरेडिकेट, बिल्कुल जड़ से उखाड़ देना, उसको बोलते हैं इरेडिकेट। उसके अलावा एक्सटर्मिनेट, एक्सटर्मिनेट, एक्सटर्मिनेट का मतलब भी यही होता है, ठीक है। एक्सटिरपेट, यार ये सारे वर्ड्स मैं तुम्हें करा चुका हूँ। एक्सटिरपेट मार देना बिल्कुल, मतलब उसको उखाड़ देना, वहाँ से हटा देना, उसको बोलते हैं एक्सटिरपेट। अच्छा, ऑब्लिटरेट मैंने करा दिया, डेस्ट्रो कर देना, सारे वर्ड्स वो सारे हो गए। अच्छा, उसके अलावा, उसके अलावा वाइप आउट हो गया, ठीक है, और क्या, यही सारे वर्ड्स एनफ हैं। Slay, murder, destroy, obliterate, dispatch, annihilate, assassinate, इन सारे वर्ड्स का मतलब होता है किल करना, ठीक है, उसको बिल्कुल जड़ से उखाड़ देना, मार देना। आगे आते हैं यहाँ पे कीन। कीन का मतलब क्या होता है? कीन का मतलब होता है जब आपके अंदर किसी चीज़ की इच्छा होती है। यहाँ पे मैंने देखो एक पिक्चर ले रखी है, देखो यार एक चीज़ का ध्यान रखना, आपको कीन होना पड़ेगा, आपको ईगर होना पड़ेगा, आपको उत्सुक होना पड़ेगा अपनी पढ़ाई को लेके। आपको, आपको चीज़ों को सीखने का ईगर होना चाहिए, eager to learn. Eager, eager क्या होता है? ईगर होता है कीन। देखो यार मैं तुम्हें एक चीज़ बता दूँ अभी, देखो अभी आप लोग जितने भी वीडियो देख रहे हो ना, तो I know कि अराउंड, अराउंड फाइव टू सिक्स ही इस चीज़ को फॉलो करते हैं जो मैं सीरीज़ कराता हूँ। और I can say five to six नहीं, आ, मैं कह सकता हूँ अराउंड टेन, ठीक है, सिर्फ दस बंदे अराउंड मेरी सीरीज़ को फॉलो करते हैं, ओनली टेन। देखो यार मैं तुम लोगों के लिए एक चीज़ बोलना चाहूँगा, जो लोग भी फॉलो कर रहे हो, देखो यार करते जाओ मैंने, ठीक है, बस करते जाओ, नहीं करोगे भाई बहुत दिक्कत हो जाएँगी। तुम्हारे पास कुछ और ऑप्शन नहीं है, कुछ और ऑप्शन नहीं है। जो भी दस पंद्रह मेरी इस सीरीज़ को फॉलो कर रहे हैं, मैं यहाँ पे तुम लोगों को एक चीज़ साफ-साफ बोलना चाहूँगा, मेरे भाई कर लो हार्ड वर्क। दुनिया सिर्फ खामा खाम का कंपटीशन है, बोलते हैं ना कंपटीशन है, ये है वो है। I know मेरी वीडियोस पे व्यूज़ आते हैं अराउंड two hundred three hundred views आराम से जाते हैं एवरेज, बट मुझको पता है उसमें से जो फॉलो करते हैं वो दस से पंद्रह ही करते हैं बस।
And I am happy with those persons दस से पंद्रह वालों से खुश हूँ मैं। बिकॉज़ मेरे को पता है कि जो मैं एफर्ट्स लगा रहा हूँ ना, वो इन दस पंद्रह लोगों को बहुत बेनिफिट करने वाले हैं। और देखिए यार, वही बंदा किसी चीज़ को फॉलो करता है जो बंदा चार सोर्सेज पे नहीं भागता। बाकी एज your wish, जो करना है करो। चलो आगे आते हैं। अब चाहे तुम्हारा मन हो चाहे ना हो, एक एक चीज़ सत्य है, सत्य बिल्कुल, पढ़ना पड़ेगा। <laughs> ठीक है, मन हो चाहे ना हो, पढ़ना पड़ेगा। सो ईगर टू लर्न, अपने अंदर उत्सुकता लाओ पढ़ने की। यार कुछ भी हो भाई, पढ़ना तो है, ईगर होना है, कीन होना बिल्कुल। लीन होता है ना, लीन हो जाना, लीन हो जाना, लीन, लीन हो जाना बिल्कुल, तो उसी चीज़ को बोलते हैं कीन, ठीक है। ईगरनेस, किसी चीज़ की ईगरनेस होनी, इम्पेशेंट हो जाना। अच्छा, यहाँ पे कीन का एक चीज़ मतलब और होता है, ध्यान रखना। कीन का मतलब ये भी होता है, एक तरीके से मान लो जब बहुत ज़्यादा आप एक तरीके से शार्प होते हो, एक्यूट होते हो, मतलब थोड़े से चालाक होते हो, तो कीन का मतलब ये भी होता है, ठीक है। जो बंदा थोड़ा सा चालाक होता है, श्रूड होता है, उसका मतलब कीन होता है। लेकिन यहाँ पे जो हम कीन बात करने वाले हैं, वो बात करने वाले हैं ईगरनेस से। ईगरनेस, उत्सुकता, ईगरनेस, एंथुसियाज्म, आपके अंदर कितना एंथुसियाज्म है पढ़ने का, एंथुसियाज्म, ईगरनेस, तुम कितने कीन हो, कितने डेटरमाइंड हो, कितने ईयर्निंग हो, yearn, Y E A R N I N G, yearning, कितने एम्बिशियस हो उस चीज़ को पढ़ने के लिए, एम्बिशियस, एम्बिशियस हो, ठीक है। कितने जेस्टफुल हो, जेस्टफुल, जेस्टफुल, कितने फुल हो, zest, Z E S T, zestful, कितने एम्बिशियस हो, कितने आर्डेंट हो, फर्विड हो, ये सारे मैं तुम्हें करा चुका हूँ। तुम्हारी इच्छा, लॉन्गिंग, लॉन्गिंग होती है ना इच्छा, L O N G I N G, longing, तुम्हारी इच्छा, दिली इच्छा कितनी है, उस चीज़ को बोलते हैं कीन। तो कीन पे ध्यान रखना, एक शार्प एक्यूट वो वाली चीज़ हो गई, जो बंदा थोड़ा सा चालाक होता है उसको बोलते हैं कीन। उसके अलावा देखो यहाँ पे आर्डेंट, इंटेंस, पियार्सिंग, ईगर, ये सारे वर्ड्स, ठीक है। तो यहाँ पे ये हो गए कीन के। देखो मैं तुम्हें एक चीज़ बता दूँ, आज के जो वर्ड्स थे ना वो थोड़े से यहाँ पे डबल वो वाले थे, जिनके दो दो मीनिंग्स थे, बट कोई बात नहीं।
जो अगली वीडियो होगी उसमें मैं और अच्छे वर्ड्स ले लूँगा, ठीक है? क्योंकि आपको भी पता है अब लेटर्स वाइज चल रहे हैं तो कुछ लेटर्स के मीनिंग्स अच्छे होते हैं, कुछ लेटर्स के ऐसे ही होते हैं। तो के से ज़्यादा शब्द होते नहीं जो ठीक ठाक, जैसे एस हो गया, आर हो गया, इन सबसे अच्छे वर्ड्स आते हैं जो बहुत आते हैं पेपर में। के से इतने नहीं आते। तो जितने भी थे के वाले जो मुझे लगे इम्पोर्टेंट वो मैंने ले लिए, है ना? तो पूरे वर्ड्स को लिख लेना। आज तो इवन ज़्यादा वर्ड्स हैं भी नहीं, फिफ्टी सिक्सटी के आसपास ही होंगे बस। तो उन सबको रिवाइज़ कर लेना जो भी पहले किए हैं। तो चलो बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आ, क्या ही बोलूँ, शेयर करोगे नहीं करोगे that's all up to you. <laughs> मेरा काम है एफर्ट्स लगाना बस। लेकिन देखो थोड़ा सा मेरे को कम टाइम लग पाता है, आ, मतलब थोड़ा कम टाइम मिल पाता है यार, है ना? और समझो अगर एक दो दिन वीडियो लेट हो जाती है तो उस चीज़ को मैनेज कर लेना, क्योंकि स्लाइड्स वगैरह बनाने में टाइम लगता है, अकेला ही मेरे को सब कुछ मैनेज करना होता है, तो इट बिकम लिटिल हार्ड, ठीक है? तो बाकी चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। God bless you all and see you soon in next video, ठीक है?